मुझे ना रोटी सब्जी से ज़्यादा दाल चावल खाना पसंद है। अगर मुझे जीरा राइस के साथ मसूर दाल तड़का मिल जाए ना तो बात ही क्या, मेरा तो दिन बन जाता है। तो आज मैंने ये मसूर दाल तड़का बनाई और साथ में राइस। तो सोचा क्यों ना इस मसूर दाल तड़का की रेसिपी आपके साथ भी शेयर की जाए। ये दाल ना बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो मसूर दाल ले ली छिलके वाली, जो साबुत होती है ना छिलके वाली, वही दाल ली है मैंने। और इसे बहुत अच्छे से पानी डालकर हमें धो लेना है। तो दाल को ना हल्का सा ऐसे हाथों से रगड़ेंगे ताकि से इस पे जमा हुआ पाउडर वगैरह निकल जाए। तो यहाँ पर कम से कम पाँच छः बार आप दाल को अच्छे से धोना और उसके बाद ये जो दाल है इसे डाल देंगे कुकर के अंदर। तो सारी दाल डालने के बाद अब यहाँ पर हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच नमक, साथ में हम इसमें डालेंगे यहाँ थ्री फोर्थ स्पून यानी कि एक चम्मच से थोड़ा कम हल्दी पाउडर और इसमें डाल दें पानी। तो यहाँ पर इसमें पानी डाल देंगे और साथ में एक चम्मच घी डाल देंगे। ऐसा करने से जो दाल है ना वो उफन कर कुकर से बाहर इसका पानी नहीं आएगा। अब यहाँ कुकर का ढक्कन बंद करें, मीडियम फ्लेम पर इसमें दो और लो फ्लेम पर इसमें तीन सीटी आने दें। इतने में ही दाल अच्छे से पक जाएगी। देखिए, हो सकता है आपके यहाँ केवल दो सीटी में ये दाल पक जाए या किसी के घर ज़्यादा सीटी में ये दाल पके, क्योंकि दाल का पकना जो होता है वो पानी की हार्डनेस पर डिपेंड होता है। तो अब यहाँ पर प्रेशर ख़त्म होने के बाद मैंने कुकर को ओपन किया है और ये देखिए दाल अच्छी सॉफ्ट हो गई है। ऐसी ही मसूर दाल सॉफ्ट होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर हमें इसमें लगाना है तड़का। तो मैंने गैस पर रखी है एक कढ़ाई और इसमें मैंने डाल दिया है टू टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने दीजिए और उसके बाद डालिए आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, साथ में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग और अब यहाँ इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो एक बड़े साइज़ के प्याज को बारीक कट करके डाला है। प्याज का पेस्ट यहाँ मत डालिएगा, प्याज को ऐसे ही बारीक चॉप करके डालें। अब इसे मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भूनेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच अदरक और आधा चम्मच लहसुन। फ्रेश अदरक लहसुन ग्रेट करके डाले हैं, इनकी तो खुशबू ही अलग होती है और इससे रेसिपी का टेस्ट बढ़ जाता है। जो आप मार्केट वाला अदरक लहसुन पेस्ट डालते हैं ना, उसमें वो बात नहीं जो फ्रेश में है। अब इसे थोड़ा सा भूनने के बाद आधा चम्मच हल्दी डाली, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला और साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला।
सभी मसालों को हमें अच्छे से भून लेना है और जब इससे ऑयल सेपरेट होने लगे ना, तब आप इसमें डालिए टमाटर। तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक कट करके डाला है, साथ में दो हरी मिर्च भी बारीक कट करके डाल दी। थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि से जो टमाटर है ना वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। नमक ध्यान से डालिएगा, दाल को उबालते समय भी नमक हम डाल चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं, मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है, ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब जो मसूर दाल हमने उबाल कर रखी थी वो इसके अंदर मैंने डाल दी है। बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। इस समय ना दाल से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और अब इसे मिक्स करने के बाद दाल देखिए काफ़ी गाढ़ी लग रही है, तो इसमें हम डालेंगे गर्म पानी और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। वैसे ये जो दाल है ना थोड़ी गाढ़ी ही ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी अभी मत बनाइएगा इसे, क्योंकि ये हल्की सी ठंडी होने पर और थिक हो जाती है। तो यहाँ पर इस तरह की कंसिस्टेंसी इस समय एकदम परफेक्ट है। अब इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ऐसे ही पकने दीजिए। आप चाहें तो इसे ढक सकते हैं या फिर खुला ही पकाइए। और ये देखिए मज़ेदार सी दाल तैयार हो चुकी है। अभी ना ये रेसिपी कंप्लीट नहीं है, अभी तो आपको क्या करना है, फ्लेम ऑफ कर देना है और इसमें आपको आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर देना है। और अब इसे कंप्लीट करने के लिए पता है आपको क्या करना है, आपको इसमें एक तड़का और लगाना है। हाँ जी हाँ, सही सुना, एक तड़का और लगाएंगे। डबल तड़का वाली दाल है और डबल ही इसमें टेस्ट आने वाला है।
तो गैस पर रखा एक तड़का पैन जिसमें एक चम्मच घी डालकर अच्छे से गर्म किया। फिर इसमें दो सूखी साबुत लाल मिर्च और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर दिया। अब ये जो तड़का है इसे डालेंगे दाल के अंदर और साथ में हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी, जो इसके टेस्ट को कई गुना बढ़ा देगी। और साथ में डाल देना है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से मिक्स कर दीजिए और ये देखिए मज़ेदार सी मसूर दाल तड़का है तैयार। क्या रंगत आई है और क्या परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ ये दाल बनके तैयार हुई है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। मैंने बनाए हैं जीरा राइस और साथ में ये मज़ेदार सी दाल। वाह भाई वाह, इसे खाकर तो मज़ा ही आ जाए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।